जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इस समय अगर हम लोग भारतीय कप्तान की बात करें तो एक नाम नहीं है, कई सारे नाम हैं। और ये सिलेक्टर्स जिस तरीके से कप्तानों को बदल रहे हैं, ये उसमें भी समझ में आ रहा है कि सिलेक्टर्स को भी समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर कैसे चुना जाए। क्योंकि दो साल पहले तक जो लोग कंटेंडर हुआ करते थे, आज की डेट में उनकी टीम में जगह ही पक्की नहीं है। और आज की डेट में वो जिसको सोच रहे हैं कि हाँ कप्तान के लिए इसको तैयार किया जा सकता है, वो लोग चोटिल इतने हो जाते हैं कि बात वहीं ख़त्म हो जाती है। मतलब आप बात करें पृथ्वी शॉ की, ऋषभ पंत की, श्रेयस अय्यर की, के एल राहुल की, रोहित शर्मा की, जसप्रीत बुमराह की, ये कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि कंटेंडर माने जा रहे हैं भारतीय टीम के आने वाले समय में कप्तानी करने के। लेकिन रोहित शर्मा की अगर हम बात करें तो रोहित शर्मा का देखिए एज फैक्टर बहुत बड़ा उनके खिलाफ जाता है। कहीं ना कहीं अगर आज उनको आप कप्तान बना भी देते हो तो आपको अगले वर्ल्ड कप के लिए, मतलब अभी जो वर्ल्ड कप है उसके बाद अगले वर्ल्ड कप के लिए आपको कोई दूसरा कप्तान सोचना ही होगा, तो लॉन्ग टर्म के लिए वो नहीं हो सकते। इसके अलावा अगर हम बात करें ऋषभ पंत की तो कप्तानी में उन्होंने इतना अच्छा प्रदर्शन किया नहीं, प्लस कॉन्फिडेंट वो नहीं दिखे। जसप्रीत बुमराह के पास किसी भी लेवल पर कप्तानी करने का एक्सपीरियंस नहीं है। इसके अलावा श्रेयस अय्यर कंसिस्टेंसी के साथ खेल ही नहीं पा रहे हैं, पृथ्वी शॉ लगातार चोटिल हो जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अब सारी निगाहें एक बार फिर से हार्दिक पांड्या के ऊपर आके टिक गई, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने आईपीएल पंद्रह जीता है, आयरलैंड के खिलाफ दो मैचों में कप्तानी करी है और साथ ही साथ कल जिस तरीके से उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ अकेले अपने दम पे मैच को जिताया, वो दिखाता है कि एक खिलाड़ी के रूप में एशिया कप में चोटिल होने के बाद वो कितने ज़्यादा परिपक्व हुए हैं और किस तरीके से उन्होंने वापसी करी है। कप्तानी कई लोगों को रास आ जाती है, ये चीज़ हमने देखी है। रोहित शर्मा के साथ भी यही हुआ था कि जैसे ही उनको आईपीएल में कप्तानी मिली थी उसके बाद उनके खेल में एकदम से निखार आ गया था और पूरा गेम चेंज होकर रह गया था, और उसके बाद वो रोहित शर्मा निकलकर सामने आया था जिसको कि आज हम लोग जानते हैं। कुछ ऐसा ही इस समय हार्दिक पांड्या के साथ भी हो रहा है और कल के मैच में उन्होंने जो काम किए हैं उससे साफ तौर पर समझ में आ रहा है कि आने वाले समय में सिलेक्टर्स अब कहीं ना कहीं अगर बोले ना तो भी उनके ज़ुबान पर हार्दिक पांड्या का नाम आएगा ही, क्योंकि जिस कॉन्फिडेंस से वो उस समय टीम को लीड कर रहे हैं वो कॉन्फिडेंस वाकई में कप्तान में होना ज़रूरी है, वो भी ऐसे समय में जब विराट कोहली जैसे बड़े खिलाड़ी की जगह जो है टीम में कहीं ना कहीं खतरे में जाती जा रही है। उनके सामने इंग्लैंड का ऐसा दौरा है जिसके ऊपर अगर उन्होंने परफॉर्म नहीं किया तो उनकी टी ट्वेंटी में जगह नहीं बनने वाली। वेस्ट इंडीज़ के लिए वैसे भी रोहित शर्मा, विराट कोहली सभी को आराम दिया गया है और शिखर धवन को कप्तान बनाया गया है, तो काफ़ी सारी चीज़ें ज़रा देख लेते हैं कल के मैच में आखिर क्या कमाल करके दिखाया हार्दिक पांड्या ने। कहा जाता है कि हर मर्ज की एक ही दवा नहीं होती, लेकिन पिछले वर्ल्ड कप के बाद भारतीय टी ट्वेंटी टीम में जितनी भी समस्याएं दिखी हैं सबकी दवा फिलहाल एक ही साबित हो रही है। और दवा का नाम जानने से पहले ज़रा मर्ज देख लेते हैं। पहली बात तो यह है कि भारतीय टीम में बॉलिंग डेप्थ की कमी है, कमज़ोर मिडिल ऑर्डर है। शुरुआत में दो तीन विकेट गिरे तो पारी आखिर संभालेगा कौन, डेथ ओवर्स में पावर हिटिंग कौन करेगा और अगले वर्ल्ड कप में टीम इंडिया का ऑलराउंडर कौन होगा। जिस एक दवा ने इन सभी परेशानियों को हल कर दिया है उसका नाम है हार्दिक पांड्या। उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी में इक्यावन रनों की पारी भी खेली और चार विकेट भी लिए। हालांकि ज़्यादा दिन नहीं बीते हैं जब हार्दिक तमाम नेगेटिव कारणों से चर्चा में थे और उनकी टीम में जगह कोई देख ही नहीं रहा था और ना कोई बोल रहा था।
हालांकि पीठ की चोट ठीक नहीं हो रही थी उनकी, उसके बाद भी वो गेंदबाजी नहीं कर पा रहे थे। भारतीय टीम में उनको वर्ल्ड कप तक मौका दिया, उसके बाद ड्रॉप कर दिया। जिस मुंबई इंडियंस को उन्होंने कई बार चैंपियन अपने दम पर बनाया था, उसने तो एक सीजन भी इंतजार नहीं किया। पांड्या को रिटेन तक नहीं किया गया। लेकिन पांड्या से टूटे नहीं, बल्कि कड़ी मेहनत करी, फिटनेस को दुरुस्त किया और ग्राउंड पर वापसी कर ली। वे जब से पीठ की चोट से उबर कर वापस लौटे हैं, तब से एक के बाद एक लगातार कमाल किए जा रहे हैं। पहले उन्होंने आईपीएल 2022 में बतौर कप्तान नई नवेली टीम गुजरात टाइटंस को चैंपियन बनाया और फिर उसके बाद टीम इंडिया के लिए एक के बाद एक मैच विनिंग परफॉर्मेंस भी दी। पांड्या ने अपने परफॉर्मेंस से टीम इंडिया के सामने खड़े हुए तमाम सवालों का जवाब भी दिया है। कैसे दिया है ये भी ज़रा समझ लेते हैं। देखिए, बॉलिंग में डेप्थ की बात मतलब आप करते हैं कि नहीं है, लेकिन आज की डेट में अगर हम हार्दिक पांड्या को देखें तो ये कमी पूरी हो गई है। आप तीन फ्रंट लाइन फास्ट बॉलर और दो स्पिनर के साथ उतर सकते हैं। हार्दिक छठे गेंदबाज की भूमिका निभा सकते हैं। इंग्लैंड के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी में तो उन्होंने चार विकेट लिए और टीम के बेस्ट बॉलर भी साबित हुए। वहीं मिडिल ऑर्डर में मजबूती भी आई है। दरअसल हार्दिक के नंबर पाँच पर आने से टॉप ऑर्डर भी निश्चिंत होकर खेल रहा है और लोअर ऑर्डर जो है वो भैया स्ट्रांग हुआ ही है, क्योंकि सबको यकीन है कहीं ना कहीं कि अगर हम नहीं चले तो हार्दिक संभाल लेगा। वो लगातार संभाल भी रहे हैं। पिछले ही मैच में इक्यावन रन बनाए हैं और किसी भी बल्लेबाज से ज़्यादा बनाए हैं। वहीं शुरुआती विकेट गिरने का टेंशन भी अब खत्म हो गया है। हार्दिक का विराट कोहली की तरह सॉलिड बैटिंग कर लेते हैं और अगर ओवर ज़्यादा बीत गए हों तो धोनी की तरह पावर हिटिंग भी कर लेते हैं। वहीं अगर हम डेथ ओवर्स की बात करें तो पावर हिटर हार्दिक हमेशा से रहे हैं। चोट से वापसी के बाद उनकी एक खूबी दोबारा पूरी तरह से टेस्ट नहीं हुई है, लेकिन जो काम वो पहले आसानी से कर लेते थे उम्मीद है कि वो आगे भी कर लेंगे। और कल के मैच में उन्होंने कुछ शॉट्स जो खेले थे उसको देखकर लगा कि वो अभी भी बात है। वहीं डिबेट यहाँ पर भी समाप्त हो जाती है कि अगर अगले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत का ऑलराउंडर कौन होगा तो हार्दिक पांड्या का नाम ही आएगा, क्योंकि अगर कोई खिलाड़ी एक ही मैच में फिफ्टी भी जमाए और चार विकेट भी ले जाए तो उससे बेहतर दावेदार कोई नहीं हो सकता। अब अगर कोई एक ही खिलाड़ी इतनी सारी मुसीबतों को हल कर दे तो हम उसे क्या कहेंगे? आप चाहें तो सुपरमैन कह सकते हैं। वैसे क्रिकेट प्रेमियों और क्रिकेट प्रशासकों का एक बड़ा तबका उन्हें भारतीय टीम का फ्यूचर कैप्टन कह रहा है, यानी रोहित के बाद टीम इंडिया की कमान संभालने का दावेदार कौन होगा? तो सबकी यही राय है कहीं ना कहीं, क्योंकि पिछले ऑलराउंडर हम कपिल देव जी की बात करें तो उसके बाद से कोई भी ऑलराउंडर इतना इतने अच्छे तौर पर सामने नहीं आया है जो कि भारतीय टीम की कमान संभाल सके। इरफान पठान के ऊपर एक बार ज़रूर ये बात कही गई थी कि भाई ये आने वाले दौर के बड़े ऑलराउंडर बनेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं वो अपनी बैटिंग और बॉलिंग के बीच में तालमेल बिठा नहीं पाया और फिर वो तालमेल जो बिगड़ा उसने उनके करियर को ही ख़राब कर दिया। ऐसे में हार्दिक पांड्या जो कि अब वापसी के बाद काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहे हैं, अब देखना होगा कि वो किस तरीके से अपनी टीम में पोजीशन रिटेन करते हैं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।